बूद मॉर्णिंग दियर इस्टूरेंट्स आज हम लोग नाइट प्लास इन दी विडियो के विडियो दी सब्जेक साइंस में जो टॉपिक के स्टडी करने जा रहे हैं वो चैप्टर नमबर चैप्टर है बल तथा गति के नियां ठीक है इस चैप्टर के आँके की पुरिश्ट में हम करने जा रहे हैं जैक है क्या पर जा रहे हैं पल तथा गति के नियां नियां कि परना पुछ में जे किला में रहका न की ये एक गैन है दिनल्छे उस्ता है 6 चार मीटरा है 4-3 सेक्ट इस्पाय के तोरण उन्मख करने के लिगे टीक है केब ईसमे तोरण उन्मख करता है 4 मिटर निया सट्रें के चावागा है मलतम वो बाल जित्य ज्द़ें ज्यादा आगे जाती रहे हर पर मिटर जिकिट छार मिटर दिदा सट्रें count एक सेकिंड के चार मीटर कर दो इकार विय्स ब्रस्ट करने करते हैं कितने फ़ली का ऐसा हड़िए, जब तुझा विज द्याया जाते हैं में अब बाइबान सोबें छेग दोना हूं। तवरान के पना है 430 सिकेट इसकुर और हमें कैसे क्रिंट कर दी है बल क्राइट करना है। तो हम ने रिखा हम जाने हैं कि ये एक फॉंट नहीं होती है। ये तीमा और आशी होती है, एक डिलेशन का एक फॉंट है। Numerical value में हमें कोई भी value find out करती होती है तो उसके लिए हमें कोई जब कोई relation के आपके shift होती है और वो relation ऐसा होना चाहिए जो उलाजिया दी हुई है हमें वो उसके आती हुई हुए ठीक है तो हमाने पास हमें बल find out उपरता है दरगमान पर दिया हुआ है तोलाण पर दिया हुआ है दरगमान है हमें हमें पास 6 kg तोलाण है हमें हमें पास 4 इंटर पर से किन स्कॉयर इन दोरों को multiply करें गरेंगे 6 पोर्टर 24 ठीक है आंसर पर हमाना पर 14 पूइटर यह आंसर होगा इस प्रॉब्लम के तोशल रखी है नेक्स पोशल है हमारे पास विलान मावस्ता में इसने तो किलोग्राम की एक वस्तू ठीक है कोई वस्तू है यहां मरे यह नहीं कहा गया किध सुआ है किया जो चेज़ प्रॉपी कोई है एक्छा हो तो यह नहीं रही है यह कली विलान मावस्ता में है उसका वजब्लम पर एक सेक्रेट की लगाया है विल फों लगाया विलिप्ली समयतिक लगाया एक सेक्रेट की लगाया ठीक है जिसमी वह दो मीटर के स्थापट हो जाती है मानी जबा कोई दो ग्रोग्राम के बस्तु यहाँ पर थी ठीक, इसके उपकर एक सेक्टिंड गपल लगाया गया ठीक है, अब यह कितनी दूर से लिगे, दो मीटर से लिगे ठीक है, दो मीटर चलिए लिजी से डायरेक्शन देनी जाएगी है दो मीटर विस्थापट होती है, बल का मान ज्याद कीजी क्या कुछ है, कि बल कितना प्रेशन का लगाया गया, ठीक है कितने ड्यूर्टन का बल लगाया गया, यह बताना है जो देखें कि इनोंने क्या दिया गवाया है, जरा वैमान में इसे जी नोटिट वाइक है, दो किलोग्राम समेंट एक से किट, विस्थापट के तरह है, दो मीटर और वाइक हमने कड़्ीची स्पीड किया थी, रुखी हुई थी, मतलब होई गट्टी ने थी, जी रॉट सक्वीट थी ठीक है कि प्राम प्यिए कितना प्रफ़ को मिटराथ का नए, कल डूर करना है, थिदे ऋर्जूर्ट हमारे पास गट्टी तदेशन आपस लिएिसां इ cleanup up the clock और करी आज है नती listen नती इसलिए अधिभर नाज़ी आजय है बी की वेट स्वाली लायों नोगर नो चाहिए अ की वैयुटि आउड़ आपा सिरो लेक है और दो एक की क्ने की वैयुट के की की वैयुट इसफिक बाद दैए यह वह चार नहीं कितना हो चार नहीं दियर इस अगला कुषि ने एक ट्रक विराम आवस्था से विराम आवस्था मतलब प्रारंभिक वेग है उसका जीरो यू इस इकवल टू जीरो गती प्रारंभ करता हुआ नियत तवरण से मतलब उसका जो स्पीड है वेग है वो फिक्स है पहाड़ी से नीचे की ओर लुड़कता है ठीक है नीचे की ओर आ रहा है तदा बीस सेकंड में समय कितना है स्माल्टी बीस सेकंड बीस सेकंड में चार स मीटर दूरी ते करता है विस्थाबन कितना है चार सो मीटर विस्थाबन को किस से डीनोड किया जाता है स्मॉल एस से यदी ट्रक का दरवेमान साथ मिट्रिक टन है ये स्मॉल एम की वेल्यू है यदी ट्रक का दरवेमान साथ मिट्रिक टन है तो ट्रक पर लगने वाले बल कमान ग्यात की थी, कितना बल लगा रहा है इंजन उसके उपर, ठीक है, दिखिया, दिया है, S is equal to 400 मिटर, समय है 20 सेकंड, प्रारंबिक वेक शोन ने, समय 7 मिटरिक टन, इसे 1000 से मल्टी क्लाइ कर देंगे, तो किलोग्राम में आ जाएगा, तौरन is equal to कुष्माक, F is equal to कुष्माक, हम जानते हैं कि गतिक अधित्य से मिकरन है, S is equal to UD plus half 80 square से, S की value है 400, U की value है 0, T की value है 20, plus half, A की value हमें find out करनी है, T की value है 20, 20 का square, ठीक है, यह 0 आ जाएगा, 0 हट गया, और यह आ गया 400, 400 को 2 से divide किया, तो कितने हैं, 200, अब यह 200, 400 के नीचे आएगा, तो 2 आ जाएगा, 20 से 20, cancel हो गया, और 2 से 4 को divide किया, तो 22 सा 4, meter per second square, ठीक है, यह तो तवरान आ गया, अब हमें जो है, इसका, बल find out करना है, बल find करने के लिए formula होता है, F is equal to M, F is equal to M की value है, 7,000, A की value है 2, तो यह हो गया 14,000 newton, okay, this is the answer of this problem, now we are going for the study of next question, question number 4, जब किसी वस्तू पर बल 1.2 second तक लगाया जाता है, तो उसका वेग 1.8 meter per second से बढ़कर, 4.2 meter per second हो जाता है, बाद में वही बल 2 second तक लगाया जाता है, तो उस वस्तू के वेग में कितना परिवर्तन होगा, तो देखिए, प्रारंबे के वेग 1.8 meter per second, और आंतिम वेग 4.2 meter per second, समय 1.2 second, और तावरण is equal to कुश्मा, हम जानते हैं कि करती के प्रतम से मिकरण से, V is equal to U plus 80 से, V की वेल्यू है 4.2, U की वेल्यू है 1.8, और प्लस T की वेल्यू है 1.2 into A, ठीक है, 1.2 A हो जाएगा, यह इदर जाकर के माइनस हो जाएगा, इसमें से सब्टेक करने के बाद क्या रहा, 2.4 आया, 2.4 को यह डिवाइड में चला जाएगा, पॉइंट सो पॉइंट कैंसल हो गया, 12 तो था 24 मीटर पर सेकेंड स्काइर, दित्ती है इस सिती में, दूसरे सिती में, U is equal to 4.2 मीटर पर सेकेंड, तोराण 2 मीटर पर सेकेंड स्काइर, वेलासिटी कोशना, फाइंड आउट करनी है, और समय है दो सेकेंड, V is equal to U plus 80 से, V की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, U की वैल्यू है 4.2, एक ही वैल्यू है 2 और समय है 2 सेकेंड, ठीकें, 4.2 ऐसी आजयागा, 22 से 4, multiply किया, 4 आगया, अब 4.2 में 4 को add किया, तो 8.2 मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड आगया, दो सेकेंड में वे एक परिवर्दन बराबर, 8.2 माइनस 4.2 is equal to 4 मीटर पर सेकेंड, this is the answer of this problem,